हेलो एवरीवन, मैं धीरज यादव आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो जैसा कि आज आप लोग अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। तो इससे पहले कि मैं चैप्टर शुरू करूं, थोड़ा सा हम लोग डायरेक्शन डिस्टेंस के बारे में जान लेते हैं कि यह चैप्टर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना महत्वपूर्ण हो जाता है। तो जैसा कि आप लोगों को सीजीएल का नोटिफिकेशन मिल चुका है, 23 जनवरी तक आप लोग क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें SSC सीजीएल की, या हम बात करें आपके स्टेट लेवल एग्जाम्स की, या हम यहाँ पे बात करें बैंकिंग और इंश्योरेंस के एग्जाम की, तो हर किसी एग्जाम में अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन की, तो रीजनिंग सेक्शन में आपको डायरेक्शन एंड डिस्टेंस से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। यानी कि अगर हम बात करें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है। फिर चाहे आप बैंकिंग या इंश्योरेंस की बात करें, फिर चाहे आप एसएससी की बात करें या अदर स्टेट लेवल एग्जाम या फिर रेलवेज की आप बात करें, तो हर एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रीजनिंग सेक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर हो जाता है डायरेक्शन एंड डिस्टेंस। तो अगर हम बात करें डायरेक्शन एंड डिस्टेंस की, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, यानी कि किन किन प्रकार से आपको यहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं या कौन कौन से प्रकार के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, दिशा और दूरी पर आधारित सामान्य प्रश्न, यानी कि जो आपके बेसिक डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं उनको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे एंगल पर बेस्ड क्वेश्चन, यानी कि कोण पर आधारित प्रश्न। इसके अलावा अगर हम बात करें तो क्वेश्चन बेस्ड ऑन शेडो, यानी कि परछाई पर आधारित प्रश्नों को भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें नंबर ऑफ रोटेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कोडेड फॉर्म, यानी कि कोड पर आधारित क्वेश्चंस की मैं बात करूँ, तो इन जनरल आपको कोड पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको पता है तो आप इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को भी बना सकते हैं। तो इसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस नहीं करने वाले, जनरली आपको बैंकिंग वगैरह के एग्जाम्स में कभी-कभी देखने को मिलता है। चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे बेसिकली किसकी, सबसे पहले डायरेक्शन की। क्लियर? डायरेक्शन की अगर मैं बात करूं तो हमारे पास बेसिकली कितने डायरेक्शंस होते हैं, तो देखो चार यहाँ पे हमारे पास क्या होते हैं, डायरेक्शंस होते हैं। कौन कौन से, तो नॉर्थ हो गया, ईस्ट हो गया, साउथ हो गया और वेस्ट हो गया। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो चार क्या होते हैं, चार यहाँ पे होते हैं आपके पास सब डायरेक्शन। कौन कौन से, north east, south east, south west और नॉर्थ वेस्ट। हिंदी की बात करें तो हिंदी में भी आप इसको देख सकते हैं, उत्तर, उत्तर पूर्व, पूर्व, दक्षिण पूर्व, ये हो जाएगा आपका दक्षिण, ये हो जाएगा दक्षिण पश्चिम, पश्चिम और उत्तर पश्चिम। यानी कि चार हो गए डायरेक्शंस और चार हो गए सब डायरेक्शंस, ठीक है ना। चलिए इसके आगे की बातें हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि क्वेश्चंस बनाने के लिए हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, क्या इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं, सब के बारे में हम लोग बिल्कुल यहाँ पे डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। क्लियर? चलिए मैप यहाँ पे आपका बना है, इसको हम लोग यहाँ पे एज इट इज रखते हैं।
तो सबसे पहले हम बात करें यहाँ पे, जैसा कि हमने कहा डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड बेसिक क्वेश्चंस की हम बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन किस किस प्रकार से पूछे जाते हैं, क्वेश्चन में हमको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, उसका बेसिक अप्रोच क्या होगा, हर एक चीज़ को हम लोग बिल्कुल डिटेल में यहाँ पे समझेंगे। तो सबसे पहले मान लेते हैं हमको एक स्टेटमेंट दिया गया, यहाँ पे कहा गया हमसे a person goes two kilometre towards east, यानी कि एक व्यक्ति पूर्व दिशा में क्या करता है, दो किलोमीटर चलता है। तो हमारा अप्रोच क्या होगा, तो हम क्या करेंगे, इस प्रकार से स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, a person goes two kilometre towards east के लिए, यानी कि एक व्यक्ति पूर्व दिशा में दो किलोमीटर चलता है। तो हमने इस प्रकार से क्या कर लिया, स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लिया। अब जैसे ही आपको अगला स्टेटमेंट देखने को मिला, यानी कि अगले स्टेटमेंट की हम अगर बात करें तो अगला स्टेटमेंट यदि आपको बोला जाए then he takes a right turn and goes one kilometre, यानी कि अब वह क्या करता है, अपने दाईं ओर मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है। तो ध्यान दीजिए, जैसे ही आपको यहाँ से बोला गया then he takes a right turn, तो अगला मूवमेंट जो है वो आपका किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स साउथ। यानी कि अगर हम मैप की बात करें तो देखिए आप जा कहाँ रहे थे, टूवर्ड्स ईस्ट जा रहे थे। जैसे ही आपको बोला गया राइट टर्न होने के लिए आप किधर आ गए, टूवर्ड्स राइट आ गए, यानी कि आप साउथ डायरेक्शन की ओर क्या कर गए, मूव ऑन कर गए। तो ध्यान दीजिए, जब कभी भी क्वेश्चन में आपको क्या बोला जाएगा, राइट, तो आपका जो मूवमेंट होगा वो क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। किस दिशा में हो जाएगा, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो जाएगा, यानी कि दक्षिणावर्त दिशा में हो जाएगा। यानी कि जब कभी भी आपको राइट लिखा हुआ मिलेगा आप क्या करेंगे, 90 डिग्री दक्षिणावर्त दिशा यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव ऑन करेंगे। यहीं पे अगर आपको बोला जाता है now he takes a left turn, तो आपका जो मूवमेंट होता है वो कहाँ होता है, वो होता है आपका टूवर्ड्स नॉर्थ। यानी कि बोला जाता है person goes two kilometre towards east, then he takes a left turn and goes one kilometre. तो अगला मूवमेंट ध्यान दीजिए, आप जा कहाँ रहे थे, ईस्ट की ओर जा रहे थे, और जैसे ही आपको बोला गया he takes a left turn, तो आपका मूवमेंट देखो किधर हो गया, आपका मूवमेंट हो गया टूवर्ड्स नॉर्थ। यानी कि हम बात करें जब कभी भी आपको यहाँ पे लेफ्ट टर्न की बात करेगा, यानी कि बाएं मुड़ने की बात करेगा, आप क्या करेंगे, 90 डिग्री का टर्न लेंगे। किस डायरेक्शन में लेंगे, तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन या फिर वामावर्त दिशा या फिर घड़ी के विपरीत दिशा में आप क्या करेंगे, 90 डिग्री का टर्न लेंगे। अगर यहाँ पे राइट या लेफ्ट के साथ में एंगल मेंशन नहीं किया है तो क्लियर। तो राइट या लेफ्ट के लिए आपको मूवमेंट यहाँ पे समझ में आ चुका होगा। अब यहाँ पे कुछ और बेसिक बातों को हम क्या करेंगे, सीखेंगे। चलिए, दूसरी समस्या क्या आती है, कई बार हमें लेफ्ट और राइट नहीं समझ में आता, हम एक टिपिकल सा स्ट्रक्चर बना रहे होते हैं और उसमें हमें समझ में नहीं आता कि लेफ्ट किधर है राइट किधर है, और कई बार हम राइट की जगह लेफ्ट और लेफ्ट की जगह राइट मुड़ जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है हमारा क्वेश्चन कई बार गलत हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, तो ऐसी सिचुएशन में मान लीजिए आपको कहा गया person goes two kilometre towards east then he takes a right turn. अब आपको मुड़ना है राइट, लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो उस केस में क्या करिएगा, कॉपी जिस पे आप स्ट्रक्चर बना रहे होंगे उसको आप क्या करेंगे, इस प्रकार से घुमा लेंगे। तो ये जो दो किलोमीटर वाला स्ट्रक्चर है वो आपको कुछ इस तरीके से नजर आने लगेगा। क्लियर। अब अगर हम बात करें यहाँ पे राइट के लिए, तो जो आपका राइट हो जाएगा वो इसका राइट हो जाएगा, यानी कि अगला मोमेंट आपका किधर हो जाएगा, टूवर्ड्स ईस्ट हो जाएगा। और जब वापस से आप कॉपी को घुमाओगे तो वापस से आप देखोगे कि आपका स्ट्रक्चर इस प्रकार से बन चुका होगा। ठीक है, तो आपको हमेशा कॉपी नहीं रोटेट करते रहना है, ये तब के लिए है जब आपको किसी प्रकार का कंफ्यूजन होगा लेफ्ट और राइट रोटेशन को लेके। क्लियर। चलिए, आई होप कि आपको यहाँ पे कुछ बेसिक बातें क्लियर हो गई होंगी। अब हम आते हैं यहाँ पे प्रश्न के ऊपर। तो प्रश्न हमारा क्या था कि एक व्यक्ति पूर्व दिशा में दो किलोमीटर चलता है। अगला अगर हम यहाँ पे बात करें, आपको कहा जा रहा है then he takes a right turn and goes one kilometre, यानी कि अब वह क्या करता है, अपने दाईं ओर मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है। तो आप इस प्रकार से स्ट्रक्चर बना लेंगे। यहाँ से हमने कहा now he takes a left turn and goes two kilometre, यानी कि अब वह क्या करता है, अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, दो किलोमीटर चलता है। तो आप क्या करेंगे, इस प्रकार से बाईं ओर मुड़ेंगे और डिस्टेंस की बात करें तो ये डिस्टेंस कितना हो गया, दो किलोमीटर हो गया। क्लियर। फिर हमने कहा आपसे finally he takes a right turn and goes two kilometre, यानी कि अंततः वह क्या करता है, अपने दाईं ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। हमने कहा finally he takes a right turn and goes two kilometre. तो ध्यान दीजिए प्रश्न पे, पहले हमने आपसे कहा a person goes two kilometre towards east, then he takes a right turn and goes one kilometre, now he turns towards his left and goes two kilometre and finally he takes a right turn and goes two kilometre. यानी कि एक व्यक्ति पूर्व दिशा में दो किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है, अब वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है और अंततः वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है। क्लियर। तो ये हो गई बेसिक बात स्ट्रक्चर से रिलेटेड। अब देखिए यहाँ पे आप किससे प्रश्न कौन-कौन से पूछे जाएंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे आपसे क्वेश्चन बनेगा डायरेक्शन से रिलेटेड।
तो डायरेक्शन से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन बनेंगे उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो अगर हम बात करें व्यक्ति की, तो सबसे पहला क्वेश्चन बनेगा person is facing towards which direction, यानी कि व्यक्ति का मुख किस दिशा में है। या फिर आपसे पूछ सकता है person is moving towards which direction, यानी कि व्यक्ति कौन सी दिशा में जा रहा है। तो ध्यान दीजिए, जो पर्सन का फाइनल मूवमेंट होता है, जो व्यक्ति का क्या होता है, फाइनल मूवमेंट होता है, उसका फेस भी हम क्या मान के चलते हैं कि उसी डायरेक्शन में होगा। क्यों? क्योंकि हम यह मान के चलते हैं कि व्यक्ति सीधे पांव चल के जा रहा है, उल्टे पांव चल के नहीं जा रहा है। यानी कि यहाँ पे हम बात करें इस क्वेश्चन के लिए, यानी कि आपसे क्वेश्चन क्या पूछेगा, person is facing towards which direction, ठीक है, व्यक्ति का मुख किस दिशा में है, तो आंसर क्या हो जाएगा, जो उसका फाइनल मूवमेंट होगा, यानी कि व्यक्ति का जो अंतिम यहाँ पे क्या हो रहा है, मूवमेंट हो रहा है, वही हो जाएगा आंसर। और अगर हम बात करें यहाँ पे पूछेगा person is moving towards which direction, तो भी आप आंसर क्या करेंगे, सेम करेंगे। यानी कि व्यक्ति का मुख किस दिशा में है पूछे, या फिर व्यक्ति किस दिशा में जा रहा है पूछे, दोनों के लिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, साउथ। ठीक, ये तो हो गई एक बात डायरेक्शन से रिलेटेड। दूसरा जो यहाँ पे प्रश्न बनता है डायरेक्शन से रिलेटेड, वो यह बनता है किसी बिंदु के सापेक्ष दूसरे बिंदु की स्थिति। जैसे कि यहाँ पे आपसे पूछ लेगा person is in which direction with respect to his initial point, यानी कि व्यक्ति अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में है। क्वेश्चन क्या पूछेगा, व्यक्ति अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में है। प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा में है। क्लियर? चलिए, तो जब कभी भी इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा person is in which direction with respect to his initial point या किसी भी दूसरे पॉइंट के रेस्पेक्ट में, तो ध्यान दीजिए ऐसे केस में आपको क्या कर लेना है, जिस भी बिंदु से आपसे क्या पूछा जाए, क्वेश्चन पूछा जाए, जिस भी बिंदु के रेस्पेक्ट में आपसे क्वेश्चन क्या किया गया है, पूछा गया है, आप क्या करेंगे, उस बिंदु पे एक छोटा सा मैप ड्रॉ कर लेंगे। उस बिंदु पे आप क्या कर लेंगे, एक छोटा सा मैप ड्रॉ कर लेंगे।
कलर मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। चलिए, तो इस बिंदु से पूछा गया, यानी कि आपसे कहाँ से पूछा गया है, तो प्रारंभिक बिंदु से पूछा गया। अगर मैं प्रारंभिक बिंदु की बात करूं तो ये हो गया आपका प्रारंभिक बिंदु, और हमने कहा प्रारंभिक बिंदु पे हम क्या करेंगे, एक छोटा सा मैप ड्रॉ कर लेंगे और मैप से हम देखेंगे कि हमें जाना कहाँ है, उसके अंतिम बिंदु की ओर जाना है। तो यहाँ मैप पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि आंसर क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट। क्लियर। इसी प्रकार यदि आपसे पूछा गया होता कि व्यक्ति का प्रारंभिक बिंदु व्यक्ति के सापेक्ष किस दिशा में है, यानी कि व्यक्ति के रिस्पेक्ट में हम इसके प्रारंभिक बिंदु की यदि बात कर रहे होते तो मैप कहाँ बनता, इस एंडिंग पॉइंट पे बनता। और अगर हम प्रारंभिक बिंदु की ओर यहाँ से मूवमेंट करेंगे तो हम क्लियरली देख सकते हैं आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं डायरेक्शन पर बेस्ड क्वेश्चन की, तो पहला क्वेश्चन क्या बनता है, person is in person is facing towards which direction, या फिर व्यक्ति का मूवमेंट किस डायरेक्शन में है, यह दो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो किसी पॉइंट के रेस्पेक्ट में किसी दूसरे पॉइंट की स्थिति, तो दो प्रकार से यहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं, एक पर्सन का फाइनल मूवमेंट या उसके फेस का डायरेक्शन, दूसरा किसी एक बिंदु की स्थिति दूसरे बिंदु के सापेक्ष। क्लियर, दोनों के लिए आपको पता है यहाँ पे क्या करना है, आपको बता दिया गया है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे, चलिए अब हम बात करेंगे डिस्टेंस से रिलेटेड जो क्वेश्चंस बनते हैं इसके बारे में। डिस्टेंस से रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन बनते हैं उसको भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो अगर मैं डिस्टेंस की बात करूं तो देखो डिस्टेंस से रिलेटेड यहाँ पे दो प्रकार से प्रश्न पूछता है, उन दोनों प्रकार के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। यानी कि डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन, दूरी पर आधारित प्रश्न, जो बेसिक क्वेश्चंस बनते हैं उसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। तो पहला तो आपसे पूछेगा distance covered by the person, यानी कि व्यक्ति के द्वारा चली गई दूरी, distance covered by the person, यानी कि व्यक्ति के द्वारा चली गई दूरी। जब हम बात करेंगे distance covered by the person की, तो ध्यान दीजिए हम लोग यहाँ पे बात करेंगे किसकी, हम लोग बात करेंगे मैक्सिमम डिस्टेंस की, यानी कि अधिकतम दूरी की। इसको समझने के लिए समझते हैं, एक और यहाँ पे प्रश्न हम लेते हैं। जैसे हमने कहा person goes 20 kilometre towards south, then he takes a left turn and goes 20 kilometre, और हमने कहा फाइनली ही टेक्स अनदर, या finally he takes a left turn and goes 20 kilometre.
क्लियर? तो अगर हम यहाँ पे आपसे पूछें कि व्यक्ति के द्वारा चली गई कुल दूरी कितनी है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि व्यक्ति के द्वारा चली गई कुल दूरी कितनी हो गई, 60 किलोमीटर हो गई। जबकि अगर हम बात करें उसके प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसके अंतिम बिंदु की दूरी, तो आप यहाँ पाएंगे कि यह दूरी मात्र कितनी है, 20 किलोमीटर की है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे व्यक्ति के द्वारा चली गई कुल दूरी और दूसरा हम बात करेंगे किसी बिंदु के सापेक्ष दूसरे बिंदु की दूरी, किसी एक बिंदु के सापेक्ष दूसरे बिंदु की दूरी। क्लियर? तो जब हम बात करेंगे यहाँ पे total distance covered by the person, यानी कि व्यक्ति के द्वारा चली गई कुल दूरी की, तो क्लियरली देख सकते हैं 2 1 3 2 5 2 7, यानी कि डिस्टेंस कितना आ जाएगा, 7 किलोमीटर। क्लियर? लेकिन जब हम बात करेंगे distance between his initial point to ending point, यानी कि व्यक्ति के प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसके अंतिम बिंदु की दूरी, तो यह हो गया प्रारंभिक बिंदु, यह हो गया अंतिम बिंदु, और इनकी अगर हम दूरी की बात करेंगे तो हम इस दूरी की बात करेंगे। और इस दूरी को निकालने के यहाँ पे अपने पास मल्टीपल तरीके हैं, ये यहाँ पे पूरा टच होता हुआ बनेगा। तो एक तरीका तो यह है कि दो को आप बेस मान लें, एक को आप हाइट मान लें, इसका हाइपोटेनियस अलग निकाल लें, फिर दो को बेस मान लें, दो को हाइट मान लें, इसका हाइपोटेनियस अलग निकाल लें। या फिर आप क्या कर सकते हैं, टोटल हाइट यहाँ से निकाल सकते हैं, एक प्लस दो करेंगे तो टोटल हाइट कितनी हो जाएगी, तो टोटल हाइट हो जाएगी यहाँ पे, टोटल हाइट हो जाएगी यहाँ पे कितना, तीन किलोमीटर। और अगर हम टोटल बेस की बात करें तो टू प्लस टू कर दोगे तो टोटल बेस कितना हो जाएगा, टोटल बेस हो जाएगा चार किलोमीटर। आपको यहाँ पे निकालना है हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस के लिए फॉर्मूला क्या होता है, कर्ण के लिए फॉर्मूला क्या होता है, लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर बराबर किसके होता है, कर्ण के स्क्वायर के बराबर होता है। तो यहाँ पे हम पाएंगे कि तीन का, तीन का स्क्वायर करेंगे प्लस चार का स्क्वायर करेंगे तो किसके स्क्वायर के बराबर होता है, तो हमें पता है यह किसके बराबर होता है, पाँच के स्क्वायर के बराबर होता है। तो यह दूरी कितनी आ जाएगी, पाँच किलोमीटर आ जाएगी। यहाँ पे कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं लगा है, बिल्कुल इजी सा क्या है, मैथमेटिक्स है जो आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है। ठीक है, अब यहाँ पे जो अतिरिक्त बात आपको जानने की आवश्यकता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो अतिरिक्त बात क्या है उसको भी समझ लेते हैं। जब हमने कहा तीन का स्क्वायर करेंगे प्लस चार का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके हो जाएगा, पाँच के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने देखा कि आंसर हमें क्या मिल गया, पाँच। ठीक है, लेकिन क्या आपको पता है जब हम इसके मल्टीपल में जाएंगे, यानी कि छः का स्क्वायर करेंगे, चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर करेंगे प्लस आठ का स्क्वायर करेंगे तो बराबर किसके हो जाएगा, दस के स्क्वायर हो जाएगा, दस के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। इसी प्रकार हम नौ का स्क्वायर करेंगे प्लस बारह का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके हो जाएगा, पंद्रह के स्क्वायर के हो जाएगा। यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट वैल्यू। इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रिपलेट वैल्यू। अगर आपको ट्रिपलेट वैल्यूज पता है तो कई बार आप लंबी लंबी कैलकुलेशन से क्या होते हैं, बच जाते हैं और कहीं ना कहीं आप अपना समय बचाकर अन्य क्वेश्चंस पे दे सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे ट्रिपलेट वैल्यूज फाइंड कैसे करते हैं इसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे यहाँ पे ऑड नंबर के लिए अगर आपको ट्रिपलेट वैल्यू निकालनी है तो उसका तरीका क्या है, फिर इवन नंबर्स के लिए अगर आपको ट्रिपलेट वैल्यूज़ निकालनी है तो इसका क्या तरीका है, यानी सम संख्याओं के लिए ट्रिपलेट वैल्यू और विषम संख्याओं के लिए ट्रिपलेट वैल्यू। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे विषम संख्या के लिए। तो जैसे देखो तीन का हमने एग्जाम्पल लिया तो हम तीन की बात कर लेते हैं। तीन के साथ हमें ट्रिपलेट वैल्यू चाहिए थी, हमें करना क्या था, तीन का स्क्वायर कर देना था। अगला स्टेप क्या करोगे, तीन का स्क्वायर कर दोगे, तीन का स्क्वायर मिल गया नौ। अब नौ को दो ऐसे भागों में तोड़ो जिसका डिफरेंस कितने का हो, जिसका डिफरेंस हो एक का, तो एक हो जाएगा पाँच और एक हो जाएगा चार, एक हो जाएगा पाँच और एक हो जाएगा, चलिए फोर एंड फाइव। तो यहाँ पे आप पाएंगे कि हम क्या करेंगे, तीन का स्क्वायर करेंगे प्लस चार का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके हो जाएगा, पाँच के स्क्वायर के हो जाएगा। इसी प्रकार अगर यहाँ पे हम दूसरा नंबर ले लेते हैं, चलो पाँच ले लेते हैं। मान लो हमने क्या किया, पाँच का हमें क्या निकालना, पाँच के साथ हमें निकालना है ट्रिपलेट वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम करेंगे पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर करेंगे, वैल्यू मिलेगी हमें कितना, पच्चीस। पच्चीस को दो भागों में तोड़िए जिसका डिफरेंस एक हो तो एक हो जाएगा बारह, एक हो जाएगा तेरह। यानी कि पाँच का स्क्वायर करेंगे प्लस बारह का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके हो जाएगा, तो तेरह के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। तो ये हम बात करें किसके, जब ऑड नंबर के साथ हम लोग ट्रिपलेट वैल्यू की बात करेंगे उसकी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं, अब हम बात कर लेते हैं इवन नंबर्स के लिए। इवन नंबर्स की अगर मैं बात करूं तो देखिए अगर हमने यहाँ पे लिया टू, ठीक है, इवन नंबर्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमने नंबर लिया फोर।
अब हमें चाहिए किसका, फोर के लिए ट्रिपलेट वैल्यू चाहिए। तो फोर के लिए ट्रिपलेट वैल्यू चाहिए तो फोर का पहले हम क्या कर लेंगे, हाफ कर लेंगे। फोर का हम क्या कर लेंगे, हाफ कर लेंगे। और फोर का अगर हमने हाफ किया तो वैल्यू कितनी आ गई, टू। फिर इसका हम क्या कर लेंगे, टू का स्क्वायर कर लेंगे। टू का स्क्वायर करेंगे तो क्या मिल जाएगा, फोर मिल जाएगा। अब फोर से क्या करना है, अपने को एक कम कर देना है और एक क्या कर देना है, ज़्यादा कर देना है। तो फोर से एक कम करेंगे तो तीन मिल जाएगा और एक ज़्यादा करेंगे तो पाँच मिल जाएगा। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर बराबर किसके हो जाएगा, फाइव के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। क्लियर। इसी प्रकार अगर हम बात करें एट की, एट के लिए हमें ट्रिपलेट वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एट का हाफ करेंगे। एट का हाफ करोगे तो वैल्यू आ जाएगी फोर। अब क्या कर देना था, चार का स्क्वायर कर देना था। चार का स्क्वायर करोगे मिल जाएगा सोलह। सोलह से क्या कर देना था, माइनस वन और प्लस वन। माइनस वन कर दोगे तो पंद्रह, प्लस वन कर दोगे तो सत्रह, यानी कि यहाँ पे आठ का स्क्वायर करेंगे प्लस पंद्रह का स्क्वायर करेंगे बराबर किसके हो जाएगा, सत्रह के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। और बाकी इसके मल्टीपल में भी वैल्यू होती चली जाएगी। क्लियर। तो ये हो गई बेसिक बातें ट्रिपलेट वैल्यू से रिलेटेड। क्लियर, यानी कि ट्रिपलेट वैल्यू पर बेस्ड आपके ये हो गए बेसिक कॉन्सेप्ट्स। इसको आप लोग क्या कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं। चलिए वापस से आते हैं हम लोग स्क्रीन पे। तो ये तो हो गई थी बेसिक बातें किससे रिलेटेड, डायरेक्शन से रिलेटेड। एक और आपको प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो जब हम उस प्रकार का क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रहे होंगे तो उस प्रॉब्लम से कैसे आपको क्या करना है, टैकल करना है, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। चलिए आ जाते हैं हम लोग सीधे क्वेश्चन पे। बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, कहीं से भी ऐसा नहीं कि आपको टेंशन लेने की आवश्यकता है। बिल्कुल जो बिगनर है उनको भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल जीरो टू हीरो बनने वाले हैं हम लोग, ठीक है ना। चलिए, a man goes 12 kilometre toward south, यानी कि एक व्यक्ति 12 किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, ठीक है। यहाँ पे हिंदी में भी लिखा हुआ एक आदमी दक्षिण दिशा की ओर 12 किलोमीटर चलता है, तो हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपके पास यहाँ पे क्वेश्चन अवेलेबल है। मैं किस लैंग्वेज में पढ़ रहा हूँ इसको लेकर के बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो हमने कहा person goes 12 kilometre toward south, तो स्ट्रक्चर बना लेंगे फटाफट से, यहाँ तक क्लियर, ठीक है। फिर उसके बाद बोला है then he takes a left turn and goes 7 kilometre. अब वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 7 किलोमीटर चलता है। फिर आपसे बोला है finally he turns towards his left and goes 7 kilometre. अंततः वह अपने बाईं ओर चलता है और 7 किलोमीटर चलता है। और यहाँ से शुरू होती है आपकी पहली गलती।
यानी कि पहली मिस्टेक की अगर हम बात करें तो डायरेक्शन डिस्टेंस में यहीं से क्या करते हैं आप स्टार्ट करते हैं, और बिल्कुल भी शर्म या टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं। अगर गलत आ रहा है तो आप कमेंट करके बताइए कि हाँ आपने ये गलती की, आपने इन बातों को सीखा, ठीक है, उसमें बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब यहाँ पे अगर हम प्रश्न की बात करें तो प्रश्न में आपसे पूछा है he is in which direction with respect to his starting point, और हमने कहा मैप बना लोगे स्टार्टिंग पॉइंट पर, और बहुत सारे लोगों का उत्तर यहाँ पे क्या आ जाएगा, ईस्ट। बहुत सारे लोगों का उत्तर यहाँ पे क्या आ जाएगा, ईस्ट, जो कि क्या है, गलत है। गलत क्यों है इसके बारे में हम जानेंगे, गलत क्यों है इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो ध्यान दीजिए गलत क्यों है। हम आए 12 किलोमीटर, फिर हम गए 7 किलोमीटर, और फिर से हमें मुड़ना है किधर, टूवर्ड्स लेफ्ट, यानी कि इस लाइन के पैरेलल हमें चलना है। इस लाइन के पैरेलल अगर हम चल रहे हैं तो ये 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है, तो हम 7 किलोमीटर को भी क्या कर रहे हैं, इसके पैरेलल खींच दे रहे हैं। जबकि हमें पता है कि अगर यह 12 किलोमीटर है तो 7 किलोमीटर की दूरी इसके रेस्पेक्ट में क्या होगी, कम होगी। इसके रेस्पेक्ट में क्या होगी, कम होगी, क्योंकि हम यहाँ स्केल से नाप के तो बना नहीं रहे हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चर में कम से कम इस बात का ध्यान रखिए कि जब कभी दो पैरेलल लाइंस खींचिए तो उनके डिस्टेंस को आप दिमाग में रखिए। एक का डिस्टेंस ज़्यादा है तो दूसरी लाइन उसके रेस्पेक्ट में क्या बनेगी, छोटी बनेगी। एक का डिस्टेंस कम है तो दूसरी लाइन उसके रेस्पेक्ट में बड़ी बनेगी, ठीक है। कुछ लोगों का इसके पार भी चला गया होगा, ठीक है। चलो, तो अगर हम बात करें यहाँ पे आपसे पूछा है then find he is in which direction with respect to his starting point. तो स्टार्टिंग पॉइंट पे अगर आप मैप बनाओगे और यहाँ तक जाओगे तो इस बार आपका आंसर करेक्ट आ जाएगा। आंसर की बात करें तो मैप के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट। आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, साउथ ईस्ट। क्लियर। चलिए, जब तक आपको चीज़ें दिमाग में छप नहीं जाती तब तक मैं इस तरीके से यहाँ पे आराम से पढ़ाने वाला हूँ, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब चीज़ें एक बार छप गई, कॉन्सेप्ट बता दिया, तो देखो क्वेश्चन में फिर कोई ये नहीं कहेगा कि स्पीड बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्लियर। तो ये हो गई पहली मिस्टेक जो आप करते हैं डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के क्वेश्चंस बनाते टाइम। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए क्वेश्चन की। चलिए अगले दिए मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला गया है Mohan goes three kilometre towards north, यानी कि मोहन क्या करता है, उत्तर दिशा में तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है या चलता है। फिर आपसे बोला गया फिर वह अपने दाहिनी ओर मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है, तो ये हम मुड़ गए दाईं ओर और चले कितना, एक किलोमीटर। फिर आपसे बोला गया है वह पुनः दाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता है, तो फिर से हम मुड़ गए तीन किलोमीटर। यानी कि ध्यान दीजिए तीन के रेस्पेक्ट में तीन, यानी कि पैरेलल लाइन जा रही, तो दूरी क्या होगी, समान होगी। ये दोनों बिंदु क्या होंगे, एक सीधी रेखा में होंगे।
क्लियर। फिर अगर मैं यहाँ पे बात करूं, finally he turn to his left and goes 2 kilometre, और अंततः वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 2 किलोमीटर चलता है। Find how far and in which direction is he with respect to his starting point. वह अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा तथा कितनी दूरी पर है। तो यहाँ पे अगर हम दिशा की बात करें तो दिशा आप क्लियरली देख सकते हैं क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा। दूरी की बात करें तो ये डिस्टेंस 1 किलोमीटर, ये डिस्टेंस भी 1 किलोमीटर, 1 प्लस 2 कितना हो गया, 3 किलोमीटर। आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, 3 किलोमीटर ईस्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला जा रहा है शुभम पश्चिम की ओर 4 किलोमीटर चलता है, फिर वह दाएं मुड़ता है। यानी कि शुभम क्या किया, पश्चिम की ओर चला 4 किलोमीटर, फिर वह अपने दाहिनी ओर मुड़ा और 6 किलोमीटर चला। तो चलो भाई यहाँ से राइट मुड़ लेते हैं, कितना चला, 6 किलोमीटर चला। इसके बाद अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है अब वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और 1 किलोमीटर चलता है, तो वह मुड़ गया अपने बाईं ओर। डिस्टेंस की बात करें तो कितना हो गया, 1 किलोमीटर। क्लियर। फिर आपसे बोला है अंत में वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और 6 किलोमीटर चलता है, तो फिर से वह क्या करेगा, अपने दाईं ओर मुड़ेगा और 6 किलोमीटर चलेगा। क्लियर। स्ट्रक्चर अगर यहाँ पे थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा हो तो आप यहाँ पे इस प्रकार से इसको अलग से देख सकते हैं। चलिए, ये दूरी थी 6, ये थी 1, ये थी 6 और ये थी 4। अब यहाँ पे क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो पूछा जा रहा है वह अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष कितनी दूर और किस दिशा में है। तो प्रारंभिक बिंदु ये हो गया, दिशा की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। और अगर आपने दूरी नहीं भी निकाल पाई, स्मार्ट अप्रोच लगाते हो तो एक ही ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है नॉर्थ वेस्ट के साथ में। चलिए अब एक और बात पे विचार कर लेते हैं। टोटल अगर हम यहाँ पे बात करें हाइट की, टोटल अगर हम यहाँ पे बात करें हाइट की तो ध्यान दीजिए टोटल हाइट कितनी हो जाएगी, 6 6 12, यानी कि टोटल हाइट हो गई आपकी यहाँ पे कितनी, 12। फिर टोटल अगर हम बेस की बात करें तो 4 और 1 5, तो टोटल बेस कितना हो गया, 5। और आपको निकालना क्या है, हाइपोटेनियस निकालना था, तो यानी कि यहाँ पे या तो इस प्रकार से इसको बना के ऐसे निकाल लेते तो भी आ जाता, या इस प्रकार से बना के ऐसे निकाल लेते तो भी आ जाता। तो आपने देखा था क्या कि 12 का स्क्वायर प्लस 5 का स्क्वायर किसके बराबर था, तो यह था बराबर 13 के, यानी कि यहाँ पे आपको 13 भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो स्मार्ट अप्रोच अगर आप लगाओगे, नहीं भी निकाल पाए तो भी आप क्या करोगे, आंसर मार्क कर दोगे। और अगर आपको ट्रिपलेट वैल्यू निकालनी आती थी, ट्रिपलेट वैल्यू पे आपने काम किया था, तो भी आप डायरेक्ट यहाँ पे क्या कर सकते थे, आंसर कर सकते थे। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की।
यदि मैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की बात करूँ तो बोला जा रहा है a man goes ten kilometre towards east, एक व्यक्ति पूर्व दिशा में कितना चलता है तो दस किलोमीटर चलता है। फिर आपसे बोला जा रहा है then he turns right and goes twenty two kilometre, अब वह क्या करता है अपने दाहिनी ओर मुड़ता है और कितना चलता है बाईस किलोमीटर चलता है। तो चलो भाई ये हो गया कितना बाईस किलोमीटर, क्लियर। चलिए अगला अगर हम यहाँ पे देखें तो बोला जा रहा है now he turns to his left and goes seven kilometre, यानी कि अब वह क्या करता है अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है सात किलोमीटर चलता है, तो ये हो गया सात किलोमीटर। फिर आपको बोला जा रहा है then he turns left and goes fourteen kilometre, यानी कि अब वह क्या करता है अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है चौदह किलोमीटर चलता है, यानी कि ये डिस्टेंस कितना हो गया चौदह। यहाँ पे था बाईस, ये है फोर्टीन, तो ऑब्वियस सी बात है बाईस के रेस्पेक्ट में फोर्टीन वाली लाइन क्या हो जाएगी छोटी हो जाएगी। और अगला हम यहाँ पे इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला है finally he turns left and goes seventeen kilometre, यानी कि यहाँ से अब उसको क्या करना है बाईं ओर मुड़ना है और सत्रह किलोमीटर चलना है। तो ध्यान दीजिए ये लाइन सात है तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई सात हो गई। कितना और चलना है तो दस और चलना है, तो ये दूरी दस है तो ये दूरी भी कितनी हो जाएगी दस हो जाएगी, यानी कि हम इस बिंदु के पैरेलल यहाँ पे आके क्या हो जाएंगे खड़े हो जाएंगे। यानी कि ये हो गया सात, ये हो गया दस, यानी कि ये दोनों बिंदु एक सीधी रेखा में होंगे। क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो पूछा है then find how far and in which direction is he with respect to his initial point, यानी कि वह अपने प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष किस दिशा तथा कितनी दूरी पर है। दिशा की बात करें तो साउथ एक ही ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। डिस्टेंस की हम बात करें तो देखो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना था बाईस, बाईस में से यहाँ से अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो जाएगी तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो जाएगी फोर्टीन, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी कितनी है फोर्टीन। तो अगर हम बाईस में से क्या कर दें फोर्टीन माइनस कर दें तो बचेगा कितना आठ, यानी कि ये दूरी आठ तो ये दूरी भी कितनी हो जाएगी आठ हो जाएगी। तो यानी कि अगर हम पूछे व्यक्ति के प्रारंभिक बिंदु के सापेक्ष उसके अंतिम बिंदु की दूरी, तो दूरी कितनी हो जाएगी यहाँ पे आठ किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी। बोले यहाँ तक क्लियर? फटाफट से सब लोग बताइए यहाँ तक क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग एक और कंसेप्ट सीखने वाले हैं कि जब इस प्रकार के प्रश्न मिलते हैं तो हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए। तो बोला जा रहा है Rohit goes three kilometre towards east, यानी कि रोहित क्या करता है पूर्व दिशा में तीन किलोमीटर चलता है। तो हम इस प्रकार से क्या कर लेते हैं स्ट्रक्चर बना लेते हैं।
फिर आपको बोला जा रहा है then turns towards north west direction. तो ध्यान दीजिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, यानी कि हम प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करते हैं। जब कभी भी हमें क्या होता है, एंगल के टर्म में रोटेशन लेना होता है या सब डायरेक्शन के टर्म में क्या करना होता है, रोटेशन लेना होता है, तो हमें प्रॉब्लम होती है। तो ध्यान दीजिए जब कभी भी इस प्रकार की प्रॉब्लम आप फेस करते हैं तो क्या करेंगे, जहाँ से भी आपको टर्न लेना होगा उस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप एक मैप ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे बोला जा रहा है डायरेक्शन कौन सी, नॉर्थ वेस्ट। तो ध्यान दीजिए मैप में नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन ये होती है, तो अगला मोमेंट हमारा ये हो जाएगा। यहाँ से मान लीजिए आपको बोला जाता है then he takes turn towards east, तो मैप बनाएंगे तो आप क्या करेंगे, ईस्ट में मुड़ जाएंगे। यहाँ से बोला जाएगा then he takes a turn towards north east, तो आप यहाँ मुड़ जाएंगे। यानी कि जब कभी भी आपको किसी भी पॉइंट से क्या करना हो, सब डायरेक्शन में टर्न लेना हो, तो आप क्या करेंगे, इस प्रकार से मैप बना करके आसानी से मुड़ सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे क्वेश्चन की। क्वेश्चन में आपको बोला है Rohit goes three kilometre towards east, then he takes a turn towards north west direction and walks five kilometre. तो ध्यान दीजिए यहाँ से जब हम नॉर्थ वेस्ट जाएंगे फाइव किलोमीटर, तो north west in the sense हम मान के चलते हैं फोर्टी फाइव डिग्री। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। तो यहाँ से जब हम पाँच किलोमीटर की दूरी तय करेंगे तो देखो ये हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेनियस। तो ऑब्वियस सी बात है बेस तीन है, हाइपोटेनियस फाइव है, तो हाइट हम यहाँ पे निकाल सकते हैं जो कि क्या हो जाएगी, चार किलोमीटर। क्लियर, हाइट हम निकाल सकते हैं जो कि क्या हो जाएगी, चार किलोमीटर दिया गया हो या फिर ना दिया गया हो। इसके आगे की बात करें तो बोला है now he takes a turn towards east, यानी कि अब वह क्या करता है, पूर्व दिशा की ओर मुड़ता है एंड गोज थ्री किलोमीटर। तो यह दूरी तीन है तो यह दूरी भी तीन होगी, यानी कि हम फिर से क्या होंगे, एक सीधी रेखा में आकर के खड़े होंगे और डिस्टेंस बराबर हो जाएगा किसके, तीन किलोमीटर के। Then he turns towards south direction and goes four kilometre, और जब हम फोर किलोमीटर चलेंगे तो ये दूरी चार है तो ये दूरी भी चार हो गई, यानी कि हम वापस से कहाँ आ गए, अपने स्टार्टिंग पॉइंट यानी कि अपने प्रारंभिक बिंदु पे आ गए हैं। आगे की बात करें तो बोला जा रहा finally he turns towards south west direction. फिर से हमें एक सब डायरेक्शन में क्या करना है, रोटेट करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मैप ड्रॉ करेंगे। मैप ड्रॉ करोगे तो बताओ साउथ वेस्ट किधर होगा, तो इधर होगा। दूरी की बात करें तो कितना बोल रहा है, पाँच किलोमीटर बोल रहा है, तो ये दूरी अगर पाँच किलोमीटर है, बेस कितना है, तीन किलोमीटर है, तो हाइट डेफिनेटली क्या हो जाएगी, तो हाइट डेफिनेटली हो जाएगी हमारी चार किलोमीटर। ठीक है ना। चलिए आगे पढ़ते हैं। Find the direction of him with respect to his initial point. उसके इनिशियल पॉइंट के रेस्पेक्ट में उसकी क्या बतानी है, डायरेक्शन बतानी है। Find the direction of him with respect to his initial point. तो इनिशियल पॉइंट उसका यही था। डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट। क्लियर। डिस्टेंस पूछा होता तो डिस्टेंस की बात करें तो कितना हो जाता, पाँच किलोमीटर।
चलिए बात कर लेते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। अगर किसी को यहाँ पे थोड़ी बहुत भी समस्या रही हो, नहीं समझ में आया हो, तो अगले क्वेश्चन में बाकी चीज़ें हम लोग यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं, don't be worry about it. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है Ram goes 14 kilometre towards west, यानी कि राम क्या करता है, वेस्ट डायरेक्शन में कितना चलता है, 14 किलोमीटर। क्लियर। फिर आपसे बोला जा रहा है then he covers three consecutive distances of 6 kilometre in 45 degree right. सारे डिस्टेंसेस कितने किलोमीटर के होंगे, तो 6 किलोमीटर के होंगे। 135 degree right and south east direction. Clear. यानी कि ये तीन हम क्या करेंगे, दूरियां तय करेंगे और तीनों दूरियां कितनी होंगी, 6-6 किलोमीटर की होंगी। ठीक है, यानी कि तीन लगातार 6 किलोमीटर की दूरियां क्रमशः 45 डिग्री दाएं, 135 डिग्री दाएं और दक्षिण पूर्व दिशा में क्या करता है, तय करता है। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहली तो बात हमने जब आपको कहा था राइट बोलेगा तब तो आप क्या करोगे, 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, सॉरी जब कभी भी आपको क्या बोलेगा, राइट बोलेगा तो क्या करते थे आप, 90 डिग्री क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम जाते थे और लेफ्ट बोलता था तो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। लेकिन यहाँ पे आपको बोला है 45 डिग्री राइट, यानी कि राइट के साथ साथ आपको एंगल भी क्या किया हुआ है, मेंशन किया हुआ है, तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कुछ बेसिक बातें। यानी कि अगर मैं नॉर्थ से स्टार्ट करूं और वापस से नॉर्थ तक जाऊं तो हम अगर आपसे पूछे कि बताओ कितने डिग्री का हम एंगल कवर करेंगे, तो आप कहेंगे हम एंगल कवर करेंगे 360 डिग्री का। और इस 360 डिग्री को हमने यहाँ पे कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है, तो आप क्लियरली देख सकते हैं हमने यहाँ पे इसको 8 पार्ट में क्या किया है, डिवाइड किया है, 3 4 5 6 7 8। यानी कि अगर हम बात करें ईच डिवीज़न की वैल्यू की, तो ईच डिवीज़न की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री। यानी कि प्रत्येक भाग की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 45 डिग्री हो जाएगी। बोलो ये बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? यहाँ तक क्लियर हुआ, ठीक है। अब आप जा कहाँ रहे थे, आप जा रहे थे टूवर्ड्स वेस्ट। अब आपको बोला है राइट, तो राइट का मतलब हमें पता है क्या होता है, क्लॉकवाइज। लेकिन यहाँ पे एंगल भी मेंशन कर दिया गया है कितना, 45 डिग्री। इट मीन्स हम क्या करेंगे, यहाँ पे 6 किलोमीटर की दूरी इस दिशा में तय करेंगे। यानी कि 6 किलोमीटर की दूरी हम तय करेंगे कौन सी डायरेक्शन में, तो नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, यानी कि उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है।
चलिए अगली अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो बोला है 135 डिग्री दाएं। अब यहाँ पे 135 डिग्री आपको मुड़ना था दाएं, तो ध्यान दीजिए आप जा कहाँ रहे थे, तो आप जा रहे थे उत्तर पश्चिम दिशा में, और यहाँ से आपको मुड़ना है 135 डिग्री राइट, तो यहाँ से यहाँ तक गए तो 45, फिर से चले 45 तो कितना हो गया 90, और अगेन 45 तो कितना हो गया 135, यानी कि अगला मूवमेंट किधर होगा, तो अगला मूवमेंट होगा टूवर्ड्स ईस्ट, और ये डिस्टेंस भी कितना होगा, तो ये डिस्टेंस भी हो जाएगा 6 किलोमीटर। बोलो यहाँ तक क्लियर? ठीक है। अगला अगर हम बात करें तो फाइनली बोला है साउथ ईस्ट डायरेक्शन में आपको मुड़ना है और 6 किलोमीटर चलना है। तो अगर हम मैप की बात करें तो ये हमने बनाया मैप, मैप में साउथ ईस्ट की बात करें तो मैप में ये होता है आपका साउथ ईस्ट, और ये डिस्टेंस भी कितना है 6 किलोमीटर। ठीक है, तो यानी कि ये दूरी 6 थी, ये दूरी 6 थी, ये दूरी 6 थी, तो ये भी कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी 6 किलोमीटर। टोटल कितना था, टोटल था 14 किलोमीटर। क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है find the find how far and in which direction is he with respect to his starting point. तो स्टार्टिंग पॉइंट ये है, टोटल डिस्टेंस की बात करें तो 14, 14 में से इतनी दूरी की बात करें तो 6, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो जाएगी, तो 10 किलोमीटर हो जाएगी। यानी कि हम आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, सॉरी 8 किलोमीटर हो जाएगी। 14 माइनस सिक्स करोगे तो कितना आ जाएगा, 8 किलोमीटर हो जाएगी। आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 8 किलोमीटर वेस्ट। वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है, तो आंसर क्या हो जाएगा, 8 किलोमीटर वेस्ट। क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आई। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। यानी कि अब हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे एंगल से रिलेटेड क्वेश्चंस पर बेस्ड कॉन्सेप्ट पर। अगले दिन मैं क्वेश्चन की बात करूं तो बोला जा रहा है Mohit goes 23 kilometre towards north, then he turns towards his right and goes 17 kilometer, he takes another right turn and goes 10 kilometer, finally he turns to his left and goes 13 kilometer, find direction towards which he is facing now. तो बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, पहले की तरीके क्वेश्चन है जो हमने बनाया है। तो अगर मैं बात करूं क्वेश्चन की तो बोला है Mohit goes 23 kilometre towards north, तो उत्तर की दिशा में कितना, 23 किलोमीटर। फिर बोला है फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 17 किलोमीटर, तो हम राइट मुड़े और कितना चले, 17 किलोमीटर चले। फिर अगर मैं बात करूं तो बोला है वह पुनः दाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 10 किलोमीटर, तो ये 23 था तो 10 किलोमीटर इसके रेस्पेक्ट में क्या होगी, छोटी लाइन होगी, जिसके बारे में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अंत में वह अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 13 किलोमीटर, यानी कि अब वो क्या करता है, अपने बाईं ओर मुड़ता है और कितना चलता है, 13 किलोमीटर।
अब उसका मुख किस दिशा में है यह आपको बताना है। तो ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन था, यहाँ पे इसको कराने का मेन मोटिव क्या है इसके बारे में भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो आपको पता है कि ये बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है और यहाँ पे हम अगर देखें तो उसका मुख किस दिशा में है, तो उसका जो फाइनल मोमेंट है वो है टूवर्ड्स ईस्ट, यानी कि फेस भी उसका कहाँ होगा, टूवर्ड्स ईस्ट होगा। तो यानी कि ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन को इस जगह पे कराने का मोटिव क्या था कि यदि आपसे डिस्टेंस में मेंशन नहीं किया गया, केवल आपसे डायरेक्शन पूछ रहा है, और यदि मैं यहाँ पे डिस्टेंस ना बनाऊं तो क्या हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते थे? तो भी हम इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते थे। पहला मोमेंट कहाँ था? पहला मोमेंट था towards north, then he turns towards his right, right मुड़े तो कहाँ आ गए बताओ, ईस्ट आ गए। He takes another right turn and goes, distance नहीं पता, फिर राइट लिए तो कहाँ आ गए, साउथ पे आ गए। और फाइनली बोल रहा है लेफ्ट मुड़ता है, यानी कि यहाँ से लेफ्ट मुड़े तो बताओ वापस से ईस्ट पे पहुंचे कि नहीं पहुंचे। तो कहने का मोटिव ये है कि जब कभी भी केवल डायरेक्शन की बात करेगा, डिस्टेंस नहीं पूछेगा, तो आप नंबर ऑफ टर्न और नंबर ऑफ रोटेशन से भी क्या कर सकते हैं, बंदे का फेस बता सकते हैं या बंदे की फाइनल मोमेंट बता सकते हैं। और इस पर बेस्ड क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो इस पर बेस्ड जो भी क्वेश्चन है उसको हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। अब हम बात कर लेते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको कहाँ मिलने वाले हैं, तो वो आपको मिलने वाले हैं वेबसाइट के ऊपर। अभी भी बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमें प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस नहीं मिल पा रहे हैं या हमें चैप्टर्स का शॉर्ट नोट्स नहीं मिल पा रहा है। तो बार बार आपको हर एक वीडियो में यह बात बताई जा रही कि आप क्या करेंगे, Competition Community की वेबसाइट पर जाएंगे और इस समस्या को देखते हुए बहुत जल्द इसका एक स्क्रीनशॉट के साथ पूरे प्रोसेस का रिकॉर्डिंग भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ताकि अगर आप इस प्रकार की समस्या फेस कर रहे हैं शॉर्ट नोट्स को फाइंड करने में या प्रैक्टिस क्वेश्चंस को ढूंढ पाने में, तो वह कैसे करना है, तो वो उसका भी आपको एक शॉर्ट वीडियो बना करके दे दिया जाएगा, जिसकी सहायता से आप पढ़ाए गए चैप्टर का शॉर्ट नोट्स भी क्या कर पाएंगे, ढूंढ पाएंगे और साथ ही साथ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी निकाल पाएंगे। क्लियर? तो इन सब की आपको चिंता करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसके आगे की जानकारी के साथ में। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you.